हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक Antiallergic tablet का रिव्यू करने जा रहा हूँ। एलर्जी के लक्षण जैसे नाक या आँख से पानी का बहना, त्वचा में चकत्तों का होना, सांस लेने में तकलीफ होना, एलर्जिक रिएक्शंस जैसे होने की कंडीशन में इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस की जाती है। Bilamove M tablet brand name से मार्केट में उपलब्ध होता है। ग्लैनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कीमत की अगर बात करें तो टेन टैबलेट का एक स्ट्रिप मार्केट में one hundred and fifty two rupees का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को सबसे पहले पार्ट में देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें Bilastine 20 मिलीग्राम और Montelukast 10 मिलीग्राम की मात्रा में उपलब्ध होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, लिकास्ट बी टैबलेट जिसे यूनिमार्क हेल्थ केयर लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, ओडास्टिन एम टैबलेट जिसे जायडस कैडिला के द्वारा बनाया जाता है, बिलाचेक एम टैबलेट जिसे मैनकाइंड फार्मा लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है, बिलाटिन एम टैबलेट जिसे मैक्लियोड्स फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है और Bilamove M Tablet जिसे ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध कुछ ऐसे ब्रांड्स होते हैं जो आप इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति पर भी परचेस कर सकते हैं और अपना काम चला सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का जो कंपोजिशन या साल्ट होता है वह सेम होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो जैसा पहले मैंने आपको बताया, यह एक Antiallergic tablet है और एलर्जी से संबंधित सारे लक्षण, चाहे नाक से पानी बहना हो, आंखों से पानी बहना हो, स्किन में ददोरे, खारिश, खुजली हो या किसी प्रकार की सर्दी खांसी हो, इसके सारे लक्षणों के निदान में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जा सकता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इसके कुछ प्रमुख साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, जी मिचलाना, चक्कर आना, घबराहट होना, उल्टी होना इत्यादि इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में देखे गए हैं। आइए फ्रेंड्स देखते हैं इस मेडिसिन को कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो फ्रेंड्स, डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार आपको इस मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। डॉक्टर के द्वारा सुझाए गए डोज और ड्यूरेशन के अनुसार आपको मेडिसिन को लेना चाहिए। इसे साबुत निगलना चाहिए। इसे चबाना, तोड़ना, कुचलना या पीसना नहीं चाहिए। इस मेडिसिन को भोजन के साथ या बिना भोजन के भी लिया जा सकता है, परंतु आप मेडिसिन को एक निश्चित समझ लें, यह मेडिसिन की गुणवत्ता को इन्हेंस करेगा। आइए फ्रेंड्स देखते हैं मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, मैंने कंपोजिशन के सेक्शन में आपको पहले ही बताया है, यह मेडिसिन दो कंपोजिशन का एक कॉम्बिनेशन होता है, यानी इसमें बिलास्टिन और मोंटेलुकास्ट दोनों मॉलिक्यूल्स होते हैं। बिलास्टिन एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन है। यह शरीर में केमिकल मैसेंजर्स जैसे हिस्टामिन वगैरह होते हैं, इनके प्रभाव को ब्लॉक करता है और एलर्जी के जितने भी लक्षण होते हैं जैसे खुजली का होना, सूजन का होना, चकत्तों का होना इत्यादि में यह आपको राहत महसूस कराता है। मोंटेलुकास्ट एक ल्यूकोट्रियन के जो रिलीज़ होता है उसको रोकने वाला कारक होता है। यह जो एयरवेज पैसेज होते हैं उसके इन्फ्लामेशन को रोकता है, आपकी अस्थमा को कम करता है, एलर्जी के लक्षणों को कम करता है और दोनों मॉलिक्यूल्स के इंटीग्रेटिव वर्क करने के कारण आपको अपने लक्षणों में राहत महसूस होती है। अब मेडिसिन से जुड़े कुछ सेफ्टी फीचर्स के बारे में बात करते हैं। जिस समय आप मेडिसिन का उपयोग कर रहे हो उस समय आप अल्कोहल का सेवन ना करें, यह आपके लिए हानिकारक हो सकता है। गर्भावस्था से आप गुजर रहे हो या स्तनपान करा रहे हो तो यह आपके लिए एडवाइजेबल है कि डॉक्टर के परामर्श के पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। मेडिसिन को लेने के दौरान हालांकि कंसंट्रेशन लॉस नहीं होता, फिर भी ड्राइविंग अगर आपको करना पड़े या किसी भी भारी मशीनरी पर आपको काम करना पड़े तो आपको सतर्क होकर काम करना चाहिए। किडनी रोग और लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से पहले परामर्श करें, इसके बाद ही मेडिसिन का सेवन करें। तो फ्रेंड्स, यह है एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। दवाओं से संबंधित विवरण केवल आपकी जानकारी के लिए है। किसी भी दवा का सेवन करने से पहले आपको अपने डॉक्टर से परामर्श अवश्य करना चाहिए। इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही है। किसी अन्य अच्छे टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।